दोस्तों, अयोध्या धाम से फूल माला बेच रही सुंदर लड़की की जिंदगी दुखों से भरी हुई थी। 40-50 किलोमीटर दूर अपने गांव से वह सवारियों की गाड़ी में धक्के खाते हुए सवेरे सवेरे अयोध्या धाम पहुंचती है और वहां दर्शन के लिए आए श्रद्धालुओं को फूल बेच रही थी और शाम को फिर से सवारियों की गाड़ी में धक्के खाते हुए अपने गांव वापस आ जाती थी और इस तरह बड़े परेशानी सहकर वह अपने परिवार के सभी सदस्यों का पालन पोषण कर रही थी। दोस्तों, एक दिन वह अयोध्या धाम के सरयू नदी में स्नान करने वाले श्रद्धालुओं के पीछे अपने फूल बेचने के लिए दौड़ रही थी। तभी वह एक लड़के को देखती है, मानो उसके साथ कोई घटना घटी हो। देखते ही उसके पैरों तले जमीन खिसक जाती है और वह उस लड़के से अपने आप को छुपा लेती है। थोड़ी देर बाद वह लड़का नदी में स्नान के लिए गहराई में ज्यादा बहाव में जाता है तो दोस्तों वो लड़की एकदम से परेशान हो जाती है। वह उसको गहराई में जाने से रोकना चाहती है क्योंकि वह लड़का कोई और नहीं बल्कि उसका तलाकशुदा सुहाग था। दोस्तों, बहुत ही सुंदर कहानी है, वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें और आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, ये कहानी है उत्तर प्रदेश के अयोध्या धाम से सटे हुए जिला सुल्तानपुर के एक गांव की। उस लड़की का नाम पायल था और लड़के का नाम दिनेश होता है। दोस्तों, जब से अयोध्या धाम में श्री राम मंदिर का निर्माण किया गया और भगवान श्री राम के मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा हुई है तो अयोध्या धाम में दर्शन करने वाले श्रद्धालुओं की भीड़ पहले से अधिक हो गई है। लोग भारी जनसंख्या में वहां दर्शन के लिए आते हैं और दर्शन करते हैं। दिनेश पाँच छह लाख रुपए लगाकर नई कार खरीदता है और वह भी दर्शन के लिए अयोध्या धाम जाना चाहता था। दिनेश अमेठी में रहता, जो कि अयोध्या से लगभग 110-15 किलोमीटर दूर है। वह अपने दोस्तों के साथ अयोध्या धाम घूमने का प्लान बनाता है और अपने दोस्तों से कहता है कि चलो नई कार की पार्टी भी वहां चलकर दे देंगे। दिनेश और उसके तीनों दोस्त अयोध्या धाम पहुंच जाते हैं। पहले वह सरयू नदी में स्नान करने के लिए जाते हैं। नदी के किनारे हजारों की भीड़ थी। वहां पर श्रद्धालु स्नान कर रहे थे। जब स्नान करने के लिए नदी के नजदीक जाते हैं तो इन लोगों के पीछे कई लोग लग जाते हैं, जैसे कि भिक्षा मांगने वाले, पूजा कराने वाले और फूल बेचने वाले भी। दोस्तों, पायल भी उसी जगह पर फूल बेच रही थी। जब वह दिनेश और उसके दोस्तों को देखती है तो वह भी उनके पीछे लग जाती है और कहती है कि साहब फूल ले लीजिए, सरयू नदी में अर्पित कर देना, आप सुखी रहेंगे, आपकी सभी मनोकामना पूरी होगी। इस तरह से जब उसके दोस्त से कहती है तो उसका दोस्त वहीं रुक जाता है और वह उससे पूछता है कि कितने रुपए बेच रही हैं। दोस्तों, उसने कागज की एक प्लेट में फूलों को सुंदर तरीके से सजाकर रखा था और वह कहती है कि साहब यह एक बीस रुपए की है। तो दोस्तों, उसका दोस्त कहता है कि मुझे फूल दे दो और वह काजल से पूछता है कि यह फूल सरयू नदी में डालना अलाउ है क्या? तो पायल कहती है कि जी साहब अलाउ है, जो कि अलाउ नहीं है, लेकिन उसकी रोजी रोटी का सवाल थी, उसे फूलों को बेचना था क्योंकि इसी से उसका घर का खर्चा चलता था। तो कह देती है कि हाँ साहब, सरयू नदी में प्रवाहित करना अलाउ है। अब वह अपने दोस्तों को आवाज लगाते हुए कहता है कि आप लोग भी फूल तो ले लो। और जब ये लोग पीछे मुड़कर देखते हैं तो पायल उसमें जब दिनेश को देखती है तो वह दंग रह जाती है और दिनेश को देखती है, वो उससे दूर कहीं जाकर छिप जाती है। दिनेश भी जब उसको देखता है दंग रह जाता है। वह नदी में 20-25 कदम अंदर जा चुका था। वह जल्दी से बाहर निकल कर आता है और पायल को ढूंढने लगता है, लेकिन पायल फूल देते ही वहां से खिसक गई। दिनेश का दोस्त कहता है कि यार ये तो अपने पैसे लेना ही भूल गई, यह लड़की तो पैसे ही नहीं लेकर गई। अब दिनेश सोचने लगता है कि यार क्या सचमुच पायल थी कि यह मेरा आंखों का भ्रम था। वह फिर भी पायल को खोजने लगता है, लेकिन कहीं उसको दिखाई नहीं देती। वह कहता है कि उसको कहीं से ढूंढकर पैसे दे दो, तो उसका दोस्त कहता है कि यार यहीं रुक जाते हैं थोड़ी देर, उसको याद आएगा तो वापस जरूर आएगी। वह उसका इंतजार करते हैं। दिनेश उसको बड़ी बेचैनी से इधर उधर देखता है, सब जगह खोज लेता है, लेकिन उसको वह कहीं नजर नहीं आई। इन सैकड़ों श्रद्धालुओं की भीड़ में ऐसे इंसान को ढूंढना मुश्किल होता है जो कि आपसे पहले से ही जानबूझकर छिप रहा हो। बहुत मुश्किल भरा काम है। पायल वहाँ से कुछ दूर जा चुकी थी, तभी उसका दोस्त कहता है कि कुछ रुपए की तो बात है, जब उसको याद आएगा तो आकर ले जाएगी, हम चलकर नदी में स्नान करते हैं। अब ये चारों मित्र अपने कपड़े निकालकर नदी में स्नान के लिए चले जाते हैं। नदी में बहुत लोग स्नान कर रहे थे, लेकिन इन दोस्तों में उत्सुकता कुछ ज्यादा ही थी, तो यह धीरे धीरे और ज्यादा गहरे पानी में आगे की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि किनारे पर जो पानी था लोगों की हलचल से वह मटमैला हो चुका था। ये साफ पानी में नहाना चाह रहे थे, लेकिन दोस्तों पानी का बहाव तेज था। अब पायल उसके थोड़ा पास आ जाती है और छुपकर दिनेश को देखने लगती है, क्योंकि तीन साल बाद वह देख रही थी। राहुल को देखती है जो कि नदी के गहरे पानी में चला जाता है। जैसे होता है कि अपनों के लिए फिक्र होने लगती है, तो यही हाल पायल का होने लगता है। थोड़ा परेशान हो जाती है। तभी उसको एक छोटा सा लड़का दिखाई देता है। वो उससे कहती है कि इधर आओ छोटू, और उन लोगों से कह दो कि ज्यादा गहरे पानी में न जाएं, पानी का बहाव तेज है, ये लोग किनारे पर भी नहा सकते हैं। दोस्तों वह लड़का उनके करीब जाता है और जोर आवाज से कहता है कि आप लोग ज्यादा गहराई में मत जाओ, आगे गहरा पानी है, आप लोगों को डूबने का खतरा है, इतनी अंदर मत जाओ। तभी कुछ लोग तो किनारे आ जाते हैं उस छोटू की बात को सुनकर, लेकिन राहुल को उसकी बात सुनाई नहीं देता और वहीं खड़ा रहता है, बल्कि गहराई में जाने लगता है। नदी के बाहर से वह छोटू तो बोलकर चला जाता है, लेकिन पायल से अब संतोष नहीं होता। वह भी पानी के अंदर चली जाती है और दिनेश को आवाज लगाते हुए कहती है कि जब आपको रोका जा रहा है तो आप और ज्यादा गहराई में क्यों जा रहे हो। दोस्तों जब दिनेश पायल की तरफ देखता है, उसका चेहरा देखता है जो उसको गहराई में जाने के लिए टोक रही थी। दोस्तों वह पहचान जाता है। दिनेश की आंखों में आंसू आ जाते हैं। उसकी हालत देखकर लगता है कि वह पायल को भूला नहीं पाया था और पायल भी उसको देखकर रोने लगती है और रोते गले से कहती है कि आप और गहरे पानी में क्यों जा रहे हैं। दोस्तों अब वहाँ उपस्थित सभी श्रद्धालु पायल को देखने लगते हैं और दिनेश के तीनों दोस्त भी यह सब देखकर अब सोच में पड़ जाते हैं। दोस्तों जिस लड़की को दिनेश ने तीन साल से छोड़ रखा था, जो दर दर की ठोकरें खा रही थी, जिसकी जिंदगी कांटों से भरी हुई थी। आज भी उस पत्नी के दिल में उसके लिए ढेर सारा प्यार था, इतनी फिक्र थी। उसकी यह प्यार देखकर दिनेश खुद को संभाल नहीं पाता और वहीं रोने लगता है। उसको ऐसा रोता देख उसके दोस्त और घबरा जाते हैं और वह सभी उसके पास आते हैं और उसे संभालते हुए पूछते हैं कि यार ये तो एक फूल बेचने वाली लड़की है, इसे तू जानता है क्या? तो दिनेश कहता है कि यार यही तो मेरी पत्नी है जिसे मैं तीन साल से अलग रह रहा हूँ। तीन सालों के बाद आज मैं इसे इस हालत में देख रहा हूँ। तो उसका एक दोस्त कहता है कि यार मैं तो समझ रहा था कि अपने पैसे मांगने के लिए आई है और इस तरह कह रही है। तो दिनेश कहता है कि नहीं यार ये मेरी पत्नी है जो फूल बेच रही थी। उसके दोस्त भी यह बात सुनकर हैरान रह जाते हैं। वह पायल की तरफ देखते हैं। पायल एक नॉर्मल सी साड़ी पहने हुए पानी के अंदर खड़ी थी। तभी एक दोस्त कहता है कि अरे यार ये हमारी भाभी जी हैं, यह तो बहुत ही सुंदर है, सीधी सादी है। वह पायल के पास जाता है और उसे संभालते हुए कहता है कि देखो भाभी जी यहाँ पर मत रोइए, सभी लोग देख रहे हैं, कोई क्या सोचेगा। दोस्तों सैकड़ों लोगों की भीड़ में इनकी एक अलग ही कहानी शुरू हो गई थी। वह उन दोनों पति पत्नी को नदी से बाहर लाते हैं। दिनेश पायल के पास जाता है तो पायल उसका हाथ पकड़कर रोने लगती है। अब दिनेश उसको समझाता है और चुप कराने के लिए कहता है कि आओ तुम भी नहा लो, लेकिन वो मना करती है और कहती है कि मैं तो सुबह आकर ही सबसे पहले स्नान कर लेती हूँ, पूजा पाठ करने के बाद यहाँ फूल घूम घूम कर बेचती हूँ। उसके बाद दिनेश के दोस्त नहाने चले जाते हैं। अब दोस्तों दिनेश और पायल दोनों काफी खुश थे। काफी दिनों बाद मुलाकात हुई थी। तभी वहाँ एक दस साल का लड़का आता है और पायल से कहता है कि दीदी मेरे पास फूल नहीं बचे हैं, खत्म हो गए हैं, मुझे अपना फूल दे दो। वहाँ आगे चार पांच लोग खड़े हैं जो मांग रहे हैं, मैं फूल ले जाकर उन्हें बेच देता हूँ। तो पायल कहती है कि जा अंदर रखे हैं, जाकर ले ले। उसके बाद वह लड़का फूल लेकर चला जाता है। अब ये सब चाय नाश्ता करने के लिए एक छोटे से होटल पर जाते हैं। वहां बैठकर नाश्ता करते हैं और दिनेश पायल से कहता है कि तुम्हारा घर यहां से काफी दूर है, तुम यहां कब से काम कर रही हो, क्या हाल चाल है तुम्हारी फैमिली में, सब कैसे हैं। उसके बाद दोस्तों जब पायल अपना हाल सुनाती है तो उसके सुनने के बाद सभी की आंखों में आंसू आ जाते हैं, सभी सहम जाते हैं। दोस्तों जब दिनेश और पायल की शादी हुई थी तो बारात वाले दिन छोटी सी बात को लेकर झगड़ा हुआ था, मारपीट भी हुई थी और दोनों पक्षों में गंभीर चोटें भी आई थी। इन झगड़े का अंजाम यहाँ तक पहुँच जाता है कि शादी किए बिना ही बारात लौटने वाली थी। लेकिन जब कुछ जिम्मेदार और समझदार लोग बीच में पड़ते हैं और समझा बुझा बाला फुसलाकर किसी तरह से शादी को करा देते हैं। लेकिन शादी होने के बाद जब पायल अपने ससुराल पहुंचती है तो उसको इज्जत नहीं मिलती जिसकी वह हकदार होती है। शादी के कुछ दिन बाद ही दिनेश के सभी परिवार के लोग पायल पर उसके परिवार वालों पर तरह तरह के इल्जाम लगाने लगते हैं। एक तरह से सोचा जाए तो बारात में हुई उस लड़ाई का बदला वह लोग पायल से लेने लगते हैं, जिसको सुन सुनकर काजल परेशान हो जाती है। लेकिन कैसे भी करके वह अपने ससुराल में रह रही थी, क्योंकि दिनेश पायल से बहुत प्रेम करता था। उसके दिल में पायल को लेकर कोई उबाल नहीं था, वह उसे प्यार की नजर से देखता था। उसी की वजह से वह छह सात महीने तक अपने ससुराल में रुकी रही और सभी की ताने सुनती रही। दिनेश एक पढ़ा लिखा होनहार लड़का था, उसकी एक दवा की दुकान थी, वो अच्छा खासा पैसा कमाता था। वह काफी रईस लोग थे, जबकि पायल के पिताजी मजदूरी का काम करते थे।
और ऐसे ही अपने परिवार का पालन पोषण करते थे। पायल बेहद खूबसूरत थी, इसीलिए ही दिनेश के परिवार वालों को वह पसंद आ जाती है और उसकी शादी हो जाती है, क्योंकि वह गरीब परिवार से थी तो उसको अब दो की बजाय चार बातें सुनने को मिलती थी। अब दोस्तों छह महीने बीत जाते हैं और इस बीच पायल को अपने मायके भी आना जाना हुआ, लेकिन छह महीने के बाद जब वह फिर से अपने मायके जाती है तो उसको कोई ससुराल वापस लेने नहीं गया। दिनेश को भी मना कर दिया जाता है कि अब वह लड़की इस घर में दोबारा वापस नहीं आएगी और अगर तुमने उस लड़की के पास जाने की कोशिश भी की तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा, तुम्हारी अब हम लोग दूसरी शादी करेंगे। पायल के घर खबर भेज दी जाती है कि अब आप अपनी लड़की का देख लो, अब ये रिश्ता और नहीं चल सकता। अब पायल के बाप को इस बात का बहुत गहरा सदमा लगता है और कुछ महीनों के बाद ही उनकी मौत हो जाती है। घर में सिर्फ वही एक कमाने वाले व्यक्ति थे। उनके मरने के बाद परिवार के लोग बिल्कुल अनाथ हो जाते हैं। अब इस परिवार में पायल के दादा दादी, पायल की माँ और एक अट्ठारह साल की बहन और उसके दो छोटे भाई, एक की उम्र महज दस साल और दूसरे की महज तेरह साल थी। कुल मिलाकर घर में सात लोगों का खर्चा अपने आप में ही एक बहुत बड़ी चुनौती थी। इन लोगों की हालत बदतर हो जाती है, खाने पीने के मोहताज हो जाते हैं। दोस्तों सरकारी राशन तो मिलता था, लेकिन राशन के अलावा भी बहुत सारे खर्चे थे। दोस्तों बहुत ही तंगी हो जाती है। अब पायल क्या करती, घर में वही सबसे बड़ी थी। अब वह दिन रात टेंशन में रहने लगी थी कि अपने परिवार की भूख कैसे मिटाए। पायल की माँ को कभी कभी मजदूरी मिल जाती थी, पर इतने बड़े परिवार का इतने कम पैसे में गुजारा करना मुश्किल था। इधर उसका जो पति होता है एक मेडिकल और खोल लेता है। उसके अब दो मेडिकल स्टोर चलते हैं, एक पर उसके पिताजी बैठते हैं और एक पर वह खुद बैठता था। इन लोगों को किसी चीज की कमी नहीं थी, बहुत खुशी जीवन बिता रहे थे। इधर पायल के परिवार की स्थिति ठीक नहीं थी। अब कुछ समय ऐसे ही बीत जाता है। एक दिन सुबह सुबह काजल के घर एक आदमी आता है जो कि अभी अयोध्या धाम से घूमकर आया था। पायल ने अपने आंगन में एक फूलों की छोटी सी बगीचा लगा रखी थी। वह आदमी उन फूलों को देखते हुए कहता है, अयोध्या में इतने महंगे फूल मिलते हैं कि अगर इतने ही फूल वहाँ ले जाकर बेचे जाएं तो बड़े आराम से तीन चार हजार रूपए के बिक जाएंगे। दोस्तों यह बात वह आदमी कहकर चला जाता है, लेकिन पायल के दिमाग में यह बात पूरी तरह से बैठ गई। दूसरे दिन सुबह सभी फूलों को तोड़कर एक टोकरी में सजाकर अपने भाई को साथ लेकर बस में अयोध्या धाम के लिए निकल जाती है। दोस्तों पहला दिन था, उसे थोड़ा दिक्कत तो हुई, लेकिन फिर भी वहां जाकर जो भी आठ दस किलो फूल होते हैं उन्हें बेच देती है और लगभग पंद्रह सोलह सौ रूपए कमा लेती है। शाम को अपने घर जाने के लिए बस पकड़ती घर आती है। वह बहुत खुश थी, लेकिन कुछ दिन फूल बेचने के बाद अब जो घर के फूल हैं वह सभी खत्म हो चुके थे। तो अब अपने भाई से कहती है कि तुम जाकर मंडी से पता लगाओ कि फूल वहाँ कहाँ मिलते हैं। उसका भाई मंडी में जाता है और वहाँ से पंद्रह सोलह किलो फूल लेकर आ जाता है। दोस्तों अब वह रोजाना इसी तरह से फूल खरीदते और पायल और उसका छोटा भाई बस में वह फूल रख कर अयोध्या धाम ले जाते हैं और वहाँ बेच देते थे। दोस्तों लगभग तीन साल से ये लोग यही काम कर रहे थे और जब श्री राम मंदिर का निर्माण हुआ तो वहाँ और ज्यादा लोग दर्शन के लिए आने लगे और लोगों की भीड़ बढ़ गई, जिससे उनके फूलों की बिक्री और ज्यादा होने लगी। दोस्तों यह मंडी से बारह तेरह सौ रूपए के खरीदते और अयोध्या धाम में उन्हें आराम से पैंतीस सौ चार हजार रूपए के बेच देते हैं।
सब कुछ खर्च निकाल कर लगभग ये लोग हजार बारह सौ रूपए बचा लेते थे, लेकिन इनके लिए उन्हें सुबह सुबह उठना पड़ता है और शाम तक घर लौटते थे। कुछ इस तरह से इस परिवार का खर्चा चलने लगता है और इस तरह मेहनत करके अपना जीवन बिता रहे थे। पायल बेहद सुंदर थी, इसीलिए वह जमाने की बुरी और गंदी नजरों से बचने के लिए सैंपल साड़ी पहनती थी और 25 की उम्र में भी 40 जैसी लगती थी और अपने भाई को भी हमेशा साथ रखती। उस दिन भी वह घाट पर फूल ही बेच रही थी जब पायल उसको देखती है और दिनेश उसे देखता है। दोस्तों उसकी दुख भरी कहानी बताने के बाद पायल रोने लगती है। दिनेश भी उसके दुख भरी कहानी सुनकर रोने लगता है। सभी लोगों की आंखें आंसुओं से नम हो जाती हैं। फिर दिनेश के दोस्त कहते हैं कि यार अब तू ही बता, इसमें भाभी जी की कहाँ गलती है, कौन सा ऐसा गुनाह हुआ जो तुम सबने इन्हें दर दर की ठोकरें खाने के लिए मजबूर कर दिया। यार तू तो पढ़ा लिखा लड़का था, तुझे अपनी फैमिली को समझाना चाहिए था, लेकिन तुम्हें तो इतनी बढ़िया सुंदर लड़की को ऐसे रास्ते पर भटकने के लिए छोड़ दिया। अपने परिवार वालों की बातों में आकर फिर वो लोग कहते हैं कि अब तो संभल जाओ और आज से तो भाभी जी को अपना ले और अपने घर ले चल, हम तुम्हारे साथ हैं। दोस्तों दिनेश के सभी दोस्त पढ़े लिखे इंसान थे, पर पायल दिनेश के साथ जाने के लिए मना कर देती है। वह कहती है कि वह अपने परिवार में अकेली ही सबसे बड़ी है, वह जैसे तैसे करके उनका पेट पाल रही है। अगर मैं ही चली जाऊंगी तो मेरे परिवार का क्या होगा, मुझे मेरी बहन की शादी भी करनी है, मैं ऐसे उन्हें छोड़कर नहीं जाऊंगी। लेकिन दिनेश के दोस्त कहते हैं कि भाभी जी आप अपने परिवार की बिल्कुल चिंता छोड़ दो, आपका जो बड़ा भाई है उनको हम अपने साथ रखेंगे, उनको नौकरी दिलाएंगे और अच्छी खासी इनकम देंगे, जिससे आपके परिवार का खर्चा चलता रहेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, बस आप टेंशन फ्री हो जाओ। आपने पहले ही बहुत ठोकरें खा ली है, इतना बड़ा परिश्रम तो कोई शायद ही कर सकती है। दोस्तों अब यह पायल को लेकर उसके घर जाते हैं और जब पायल अपने मायके पहुंचती है तो उसके घर वाले अपने दामाद जी को देखते हैं तो हैरान रह जाते हैं। और फिर जब उसको सारी घटना का पता चलता है कि ऐसे ऐसे इनकी मुलाकात हुई है तो वह खुशी खुशी काजल को फिर उसी के साथ विदा कर देते हैं। फिर वह गाड़ी में बैठकर पायल के घर पहुंचते हैं। दोस्त थे, उन्होंने सभी परिवार वालों को समझाया बुझाया कि क्यों आप इन बच्चों की जिंदगी खराब करने में लगे। दिनेश के दोस्त उसके परिवार वालों को मना लेते हैं और उन्हें भी अपनी गलती का एहसास हो गया था। दोस्तों दिनेश अपनी पत्नी को दोबारा पाकर बहुत खुश हो गया था और अपनी खुशहाल जिंदगी में फिर से लौट गए।